36 गड़के बसर संभाग में गई ऐसे एतिहासिक चर्च हैं जिसमें चंदेया मेमोरियल मेथोडिस्ट एपी कोपल चर्च सबसे पुराना चर्च है जो लाल चर्च के नाम से प्रिसिद है जिसमें आज तक जंग नहीं लगा है 19 विश अताबदी में बने इस गिरज़ा घर में हर साल रंग रौगन के अलावा कोई कंस्ट्रक्शन कारे नहीं हुआ है जो यहां आने वाले लोगों के लिया खर्चन का केंदर है लोगों का कहना है कि सबसे उचा चर्च होने की वज़ा से इसके शिखर में लगा क्रॉस शेहर से 10 किलो मीटर दूर से दिखाई देता है इसके लावा इसमें लगी बेल की आवाज भी 5 से 10 किलो मीटर तक सुनाई देती है जो 100 साल के बाद भी बिना जंग के इस चर्च की शुबा बढ़ा रही है चर्च में जो घंटी है पहले घंटी पेड़ में टांग देते थे उसके बाद बेल टावर का निर्माण हुआ बेल टावर की जो घंटी है ये भी काफी दूर तक सुनाई देती थी गंटी का विशेश मातो है चर्च में तीन गंटी लगती है तीसरी गंटी में चर्च प्रारम होता है और उसके नुरूप फिर लोग यहां आते हैं जश्पुर के कुनकुरी में इश्या के दूसरे सबसे बड़े चर्च में धुमधाम से क्रिसमस का पर्व मनाया गया इसे रोजरी की माहरानी के नाम से जाना जाता है इस चर्च ये खास्यत है कि यहां एक साथ दस हजार लोग एक साथ प्रारतना कर सकते हैं वहीं एक पोल पर ये भव्य इमारत टिकी हुई है जिसके साथ द्वा इसाई समुधाय के साथ संसकारों का संदेश देते हैं विश्व में लगातार बढ़ रहे कोरोना संक्रमण में रोक थाम और सुरक्ष्रा के लिए इस बार क्रिस्मस के अवसर पर चर्च में विशेश प्रारतना सभा का आयोजन भी किया गया जश्व धर्मपरांथ के विशप एमनुएल करकिटा ने विश्व कल्यान की कामरा के साथ आपसी भाईचारे के साथ सौहार्द और सहिशनुता का संदेश दिया है इस अवसर पर चर्च को सजाया गया वहीं कई छांक्या बनाए गई थी जो लोगों के आकरशन का प्रमुख केंद्र रही हमारी जस्व छेतर वे जो शांती है जो प्रेम है जो सद्भाउना है और यहांकि जो नैसर की सौंदरिया है हम सब उसमें जीते हैं और नीरंतर हम उसमें आगे बढ़ते रहें, इस्वर की प्रेम को बारते जाएं, और हमारे बीच में जो भाईचारा है वर्षु पुराने, वो भाईचारा सुदा बना रहे हैं, यही हम बाला की इस्वर की पास प्राहतना करते हैं. जनम के ऐसर पर उन्हें एक संदेश देंगे कि हम परिवार में इस वर्य प्रेम को बाहिए आचारा को बाला की इस्वर की प्रेम और शान्ति को बाटेंगे, और इस आउसर पर हम अपने ही भाईओं के बीच तो जश्पूर के कुनकुरी में एशिया का दूसरा सबसे बड़ा चर्च है यह जहां पर धुमधाम से क्रिस्मस पर बनाया जा रहा है और रोसरी की महरानी की नाम से भी जाना जाता है यह सचर्च यह खास बात यह है यह यहां पर एक साथ 10,000 लोग प्रार्टना कर सकते हैं वही इक पॉल पर भवे मारटिकी हुई है जिसके साथ दौार इसाय समुधाय के साथ संसकारों का संदेश भी देते हैं विश्व में लगातार जिससरा से कोविड फैल रहा है और सुरक्ष्रा के लिए इस बार क्रिस्मस के अवसर पर विशेश प्रार्टना का भी आयोजन किया गया जश्पुर धनप्रांथ के बिशप एमैनुएल ने विश्व कल्यान की कामरा के साथ आपसी भाईचारे की साथ सोहार दोर साइशनुता का संदेश दिया और इस अवसर पर चर्च कोस सजाया गया है वहीं कई जहांक्या भी बनाए गई है जो कि लोगों के आकर्शन का प्रमुक केंदर भी बन रही है